हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.
मेरे पीछे जिस इमेज को आप देख पा रहे हैं ये antarctica महाद्वीप की फोटो है। जी हां, वही antarctica महाद्वीप जिसको हम वर्ल्ड का फिफ्थ लार्जेस्ट कॉन्टिनेंट का नाम देते हैं और ये पूर्णतः हिम आच्छादित क्षेत्रों की कैटेगरी में आता है और इसीलिए इसको कॉल किया जाता है व्हाइट कॉन्टिनेंट। ये पृथ्वी के दक्षिणी ध्रुव अर्थात सदर्न पोल पर लोकेटेड है और ये चारों ओर से दक्षिणी सागर के साथ घिरा हुआ है। अब जरा सोचिए कि इस व्हाइट कॉन्टिनेंट में ये एक प्रकार के पौधे किस प्रकार से पनप रहे हैं। क्या ये जलवायु परिवर्तन का असर है? और यदि ये जलवायु परिवर्तन का असर है तो प्रायः यह कहा जाता है कि जलवायु परिवर्तन और वैश्विक तापन अर्थात climate change and global warming के कारण तो पौधों का विनाश होता है। यहां पर पौधों का जन्म अर्थात जिस प्रकार से आप लाइफ की साइकिल को पृथ्वी के कंटेक्स्ट में पढ़ते हैं कि सबसे पहले पौधों का जन्म हुआ था, उसी प्रकार की लाइफ साइकिल यहां पर दिखाई दे रही है। क्या यह किसी भीषण आपदा का संकेत है? और यदि है तो यह भीषण आपदा क्या हो सकती है? क्यों यहां पर antarctica वाले सेक्शन में जो कि इस प्रकार का दिखाई देता है, आप देखेंगे कि यह जो ट्रांस अंटार्कटिक माउंटेन है जो कि antarctica को दो पार्ट्स में सेपरेट करता है, इसके आसपास के एरिया में देखें तो यह ग्रीनरी आपको दिखाई दे रही है इसके तटीय क्षेत्रों में। जब आप अलग-अलग एरिया पर नजर मारते हैं तो अलग-अलग क्षेत्रों में यह ग्रीनरी आपको मौजूद दिखाई देती है और 1986 के बाद इसमें लगातार वृद्धि हो रही है। आखिर क्या है इसका कारण? जलवायु परिवर्तन को इसका मुख्य कारण बताया जाता है। आपका बहुत बहुत स्वागत है StudyIQ IAS के हिंदी ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर। मेरा नाम है अभिषेक कुमार। जरा इस मुद्दे पर यदि हम डिस्कस करें तो याद रखें कि अभी ये बहुत ही ड्रामेटिक चेंजेस आपको देखने के लिए मिल रहे हैं क्लाइमेट हीट के कारण antarctica वाले सेक्शन में। अब ये क्यों हो रहा है, ये द गार्जियन में भी हेडलाइन आई है और अलग-अलग न्यूज़पेपर में यदि आप देखेंगे तो यह इमेज बहुत ज्यादा वायरल हुई है जो कि एक सैटेलाइट इमेज है और यह ली गई है antarctica वाले सेक्शन में। जरा सोचिएगा कि वह क्लाइमेट चेंज जिसको बोला जाता है कि यह वैश्विक तापन के लिए जिम्मेदार होता है और इसके कारण ग्लेशियरों पर जमी हुई बर्फ पिघलती है और इसी के कारण मानव जीवन आने वाले समय में बहुत ज्यादा विनाशकारी सिद्ध हो सकता है या फिर विनाश की ओर बढ़ सकता है। इसके कारण किस प्रकार से पौधों का जन्म हो रहा है, तो जरा यदि हम डिस्कस करें तो याद रखें कि 1986 में सबसे पहले यहां पर पौधों की वृद्धि देखी गई थी। यह पौधा उस प्रकार का पौधा नहीं है जो कि हम सामान्यतः देखते हैं। याद रखें यह एक प्रकार की काई है, यानी कि वह काई जो कि जिसको उगने के लिए किसी भी प्रकार की मृदा की आवश्यकता नहीं होती, यह एक चट्टान में भी अपना जीवन प्रारंभ कर सकती है, परंतु यह जिस स्थान पर उगती है वहां पर अन्य पौधों के लिए आवश्यक कार्बनिक पदार्थों का यह निर्माण कर देती है और पश्चात उसके अन्य प्रकार के पौधे भी वहां पर जन्म ले सकते हैं। दैट इज वाई आपने थंबनेल में देखा होगा कि यहां पर जीवन के प्रारंभ से संबंधित एक बात कही गई है और साथ में जोखिम की बात भी यहां पर इंक्लूड की गई है। जरा आप देखें तो 1986 में यह गतिविधि प्रारंभ हुई थी। 1957 के आसपास जो antarctica वाला सेक्शन है वहां के औसत तापमान में वृद्धि प्रति वर्ष के हिसाब से, इवन प्रति दशक के हिसाब से आप पाएंगे कि 0.05 डिग्री सेल्सियस पर दशक में यह बढ़ रहा था। परंतु जैसे जैसे वर्ष 2000 नजदीक आता है तो आप पाएंगे कि यह 0.05 डिग्री सेल्सियस की वृद्धि चेंज हो जाती है 0.1 डिग्री सेल्सियस में। और यदि आज वर्तमान कंटेक्स्ट के हिसाब से देखें, उसमें भी यदि आप 2016 के बाद से देखते हैं तो यहां पर 3 डिग्री सेल्सियस प्रति दशक के हिसाब से वृद्धि देखने के लिए मिल रही है। और यही कारण है कि antarctica जो कि दक्षिणी ध्रुव पर स्थित है, इस पर जमी हुई बर्फ तेजी से पिघल रही है और तेजी से पिघलने के कारण जो नीचे की चट्टानें हैं वह भूमि पर प्रकट हो रही हैं और भूमि पर प्रकट होने के कारण जब ये जल के संपर्क में आ रही हैं तो यहां पर यह काई रूपी एक पौधा, या फिर मैं यूं बोलूं कि वनस्पति शब्द ज्यादा प्रयुक्त रहेगा यहां, तो इसका जन्म हो रहा है जो, और नो डाउट कि यह प्रकाश संश्लेषण की क्रिया करती है, इसी के द्वारा यह अपनी वृद्धि करती है। और जब ये प्रकाश संश्लेषण की क्रिया करती है तो यहां पर एक बात बिल्कुल क्लियर है कि यह उगेगी किस एरिया में, तो जल का वह क्षेत्र जिसको हम नाम देते हैं फुटिक जोन का, अर्थात जहां तक सूर्य का प्रकाश जल के भीतर प्रवेश कर जाता है उस एरिया में ये वनस्पतियां, या फिर मैं यूं बोलूं कि ये काइल रूपी पौधा उगना प्रारंभ कर रहा है। पहले ये बहुत कम हुआ करता था, परंतु 1986 के बाद इसमें लगातार वृद्धि इसलिए हुई है क्योंकि देखा गया है कि लगभग 10 गुना की वृद्धि यहां पर हो गई है। 1986 में लगभग एक वर्ग किलोमीटर तक के एरिया में यह विस्तृत थी, परंतु हाल ही में हुए अध्ययनों से यह मालूम चला है कि लगभग 12 वर्ग किलोमीटर तक का एरिया इन्होंने कवर कर लिया है। यह एक स्पेसिफिक एरिया नहीं है। याद रखें कि अलग-अलग एरिया का जो डेटा निकाला गया उसको कंबाइन कर कर यहां पर बताया गया है कि लगभग 12 स्क्वायर किलोमीटर तक का एरिया में यह काई फैल गई है। और इसका मेन जो कारण है यह बताया जा रहा है ग्लोबल वार्मिंग और साथ में क्लाइमेट चेंज को, जिसके कारण समय-समय पर इन महाद्वीपों पर और साथ में अन्य स्थानों पर जमी हुई बर्फ मेल्ट होती है। ग्रीनलैंड वाले सेक्शन में भी हमने कुछ दिन पहले देखा था, इवन कुछ महीनों पहले देखा था कि यहां पर भी वनस्पतियों का धीरे-धीरे आगमन हो रहा था।
और इसका मेन कारण भी यही बताया जा रहा था कि ग्लोबल वार्मिंग और क्लाइमेट चेंज के कारण जो ध्रुवों पर जमी हुई बर्फ है यह मेल्ट हो रही है और इसके कारण यही पौधा वहां पर भी पनप रहा था, जो कि क्लाइमेटिकल कंडीशंस के हिसाब से बहुत अच्छा है। परंतु याद रखें कि यहां इस पौधे का आना इस बात का सूचक माना जाता है कि सर यहां पर ह्यूमन एक्टिविटीज अब पॉसिबल हो सकती हैं। अर्थात यहां हमने क्लाइमेट चेंज और ग्लोबल वार्मिंग को यदि बहुत ज्यादा सीरियसली नहीं लिया, और इस ये एक पॉजिटिव बात हो सकती है, परंतु यदि इसको हमने कंट्रोल नहीं किया तो याद रखें कि यहां फिर ह्यूमन इन्वॉल्वमेंट होगा, और जब मानव जाति का किसी भी स्थान पर इन्वॉल्वमेंट होता है तो फिर वहां से विनाश खत्म होता नहीं है, वहां से विनाश प्रारंभ होता है। और साथ में याद रखें कि यदि antarctica है तो antarctica जो कि पूर्णतः हिमाच्छादित है, यहां से इस, इसकी बर्फ का पिघलना इस बात का सूचक है कि यह बर्फ पिघलकर जब इन सागरों में प्रवेश करेगी तो यहां सी सरफेस लेवल में भी वृद्धि होगी। इसके आसपास के जो तटीय क्षेत्र रहेंगे, जो कोस्टल एरिया रहेंगे, उन पर तो नेगेटिव इंपैक्ट पड़ेगा ही, परंतु आज जो पॉजिटिव इंपैक्ट हमको इस काई के रूप में दिखाई दे रहा है, याद रखें इसके बारे में विभिन्न जो ज्योग्राफिकल होते हैं उनका मत है, जैसे कि एक बहुत ही फेमस ज्योग्राफिकल है थॉमस रोलैंड जो कि एक्सेटर विश्वविद्यालय के हैं, और साथ में एक और हैं जिनका नाम है एंड्रयू सेफर्ड जो कि नॉर्थम्ब्रिया विश्वविद्यालय से कनेक्टेड हैं। इन्होंने इससे जलवायु परिवर्तन का बैरोमीटर कहा है कि सर किस प्रकार से क्लाइमेट चेंज के नेगेटिव इंपैक्ट के साथ पॉजिटिव इंपैक्ट भी हो सकते हैं, और यहां पर आपको antarctica में जो देखने के लिए मिल सकते हैं इसको बैरोमीटर कहा जा रहा है क्लाइमेट चेंज का। और साथ में यहां पर इन्होंने यह भी कहा कि भाई वायुमंडल के पहले यदि हम antarctica के पहले की स्थिति देखें तो ये वायुमंडल में छिपा हुआ था, अर्थात पूर्णतः हिमाच्छादित था, परंतु इन वनस्पतियों का आगमन होना, इन पौधों का आना एक प्रकार की आश्चर्यजनक गतिविधि हो सकती है, और इसके कारण आगे antarctica वाले सेक्शन में भी सेम है जैसे एशिया, यूरोप और अन्य महाद्वीपों पर जीवन की संभावनाएं व्याप्त हैं, तो antarctica वाले सेक्शन में भी जीवन की संभावनाएं व्याप्त देखी जा सकती हैं। क्योंकि antarctica में जो मृदा है यह बेसिकली बहुत ही ज्यादा खराब है, एक तो सॉइल है नहीं, परंतु जो भी मौजूद है यह बहुत ज्यादा खराब है। तो ये काई एक्चुअल में कार्बनिक पदार्थों के द्वारा मृदा निर्माण कर सकती है, और मृदा निर्माण के द्वारा फिर अन्य एक्टिविटीज, अन्य ह्यूमन एक्टिविटीज यहां पर पॉसिबल हो सकती हैं, जो कि बहुत अच्छा सूचक भी है और बहुत नेगेटिव इंपैक्ट भी इस पर डाला जा सकता है। परंतु यह हम पर निर्भर करता है कि इसको हम पॉजिटिवली लें या फिर नेगेटिवली लें। पर यहां ह्यूमन की ड्यूटीज ये बनती हैं कि भाई ये बहुत अच्छी सिचुएशन है, परंतु यहाँ की पिघलती बर्फ, इसके पीछे का जो रीजन है, अर्थात यहाँ पर मेल्टिंग प्रोसेस जो हो रही है, इसको कंट्रोल ह्यूमंस के द्वारा किया जाए, क्योंकि यदि नहीं किया गया तो एक साइड से यहाँ पॉजिटिव इंपैक्ट काई के रूप में दिखाई दे रहा है, दूसरी ओर से नेगेटिव इंपैक्ट कोस्टल एरिया पर भी इसका दिखाई दे सकता है। Is that clear? ये न्यूज आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू के हिसाब से इंपॉर्टेंट हो सकती है, खासकर वो स्टेटमेंट ज्योग्राफिकल रिसर्चर्स के द्वारा जो यहां पर प्रोवाइड कराए गए हैं। Is that clear? अब आप सभी के लिए एक इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन भाई कि StudyIQ IAS के ये हिंदू हिंदी P2I बैचेस लॉन्च हो चुके हैं, जिनका भी टारगेट 2026 के UPSC को क्वालिफाई करना है, वो स्टूडेंट इन बैचेस में एनरोल कर सकते हैं। 11 सितंबर से इन बैचेस में कक्षाएं प्रारंभ हो रही हैं और यदि आप एक अच्छे फैकल्टी की तलाश में हैं, एक अच्छे टीचर की तलाश में हैं जो आपकी स्टडी को बहुत ही ईजी बनाए, तो आई थिंक ये आपके लिए बहुत ही बेटर अपॉर्चुनिटी है। कारण यह है कि 11 अक्टूबर से आप अपने फेवरेट फैकल्टी के साथ यहां पर क्लासेस ज्वाइन कर सकते हैं। और याद रखें कि यहां सबसे इंपॉर्टेंट होता है कि भाई एक स्टूडेंट को 2026 तक के लिए कोई ऐसा बैच मिले जिसमें फीस भी कम हो और सुविधाएं भी अधिक हों, तो इसमें सबसे ज्यादा उपयोगी होता है फैकल्टी कोड। और यदि आप एकेबी लाइव फैकल्टी कोड का यूज करते हैं तो ये आपको मिनिमम प्राइस में उपलब्ध कराए जाते हैं ये बैचेस। तो आप एकेबी लाइव कोड का यूज करें और ये बैचेस आपको ट्वेंटी नाइन ट्रिपल नाइन रुपीज में प्रोवाइड कराए जाएंगे। यदि आप इन बैचेस का पार्ट बनना चाहते हैं तो नीचे कमेंट सेक्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक करें, डायरेक्ट वेबसाइट पर विजिट करें। बाय नाउ पर क्लिक करने से पहले, यानी कि जैसे ही आप इसको बाय करने वाले होंगे तो 4 ऑफर्स वहां पर अवेलेबल होंगे। आप एकेबी लाइव कोड के अलावा और भी ऑफर्स यूज कर सकते हैं, परंतु जैसा मैंने बोला कि UPSC की जर्नी में एक टीचर और स्टूडेंट के रिलेशन बहुत ही ज्यादा स्ट्रांग होने की संभावना होती है और होनी चाहिए, और इसको और अधिक स्ट्रांग बनाने के लिए फैकल्टी कोड आपकी अहम आपकी जर्नी में अहम भूमिका निभाता है। तो आप इस एकेबी लाइव कोड का यूज करके इस जर्नी का पार्ट बने। मिलते हैं पेड क्लासेस में और आने वाले किसी ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियो में। Thank you.
Hindi में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS हिंदी।